Pran Shakti DiagnosisThe में एक पक्ष जो होता है वो हम क्या करते हैं कि हम उनकी, उनके एक्सपीरियंसेस को, अ, एक तरीके से नंबर दे देते हैं। जैसे आपकी सांस कितनी लंबी आप खींच सकते हैं, कितना होल्ड कर सकते हैं, कितना एक्सहेल कर सकते हैं, है ना, उसको नंबर दे देते हैं। अच्छा, इनको ही नंबर नहीं देते, आप कितना झुक सकते हैं, आप कोई एक काम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, आप, अ, उकड़ू बैठ सकते हैं, स्क्वाट कर, कर सकते हैं, तो कहां तक जाते हैं। तो बॉडी के फंक्शन को हम एक, एक तरीके से एक पैरामीटर नंबर दे देते हैं, जिससे हमें पता चल जा-, चल जाता है कि इसकी प्रॉब्लम की इंटेंसिटी क्या है। प्रॉब्लम की इंट-, जैसे कि अगर किसी को दौड़ने के लिए बोलिए आप और टाइमिंग, टाइमिंग डाल दीजिए, तो कोई 100 मीटर की दौड़ जो है 25 सेकंड में लगाएगा, कोई 20 सेकंड में लगाएगा, कोई 30 सेकंड में लगाएगा। तो उसकी वजह से उस बॉडी का की कैपेसिटी को हम जज कर लेंगे। तो बॉडी की कैपेसिटी को हम जज करते हैं by making the person do some experiment and categorising it, और फिर उसके सामने हम एक नंबर डाल सकें। इस तरीके से हमने ये फॉर्म डेवलप किया हुआ है। इसमें समटाइम्स हम इमोशन को भी जज करते हैं, उससे पता चल जाता है बॉडी का नेचर, माइंड का नेचर, उसका वीकनेस, उसका स्ट्रेंथ हमें पता चल जाता है। अच्छा, वो देख के भी पता चल जाता है, बट क्योंकि हम इसको एसोटेरिक नहीं बनाना चाहते हैं, इसीलिए नंबर हमेशा उसको नंबर कर रहे हैं। उस नंबर के जरिए ही हम कस्टमाइजेशन भी करते हैं। तो Pran Shakti DiagnosisThe से हमें पूरे बॉडी का नेचर, उसका वीकनेस का अंदाजा लग जाता है, और फिर हम उसको कस्टमाइज करते हैं प्रिसाइसली कुछ नंबर्स देके, ताकि उनका वो जो वीक जोन है वो इंप्रूव होने लग जाए। जब वो इंप्रूव होने लग जाएगा तो वो आराम से मॉड्यूल कर भी पाते हैं, और कर पाने के कारण फिर इंप्रूवमेंट होता है।